ये इस साल की फोर्टी थर्ड वैकेंसी है। अगर मैं पूरे वैकेंसीज को ऐड करूं तो अभी तक एक से सवा लाख नंबर ऑफ वैकेंसीज निकल चुकी है। बच्चों, इस नेशनल और इंटरनेशनल क्राइसिस के वक्त में जहां पे जॉब्स का कभी भी सर्टेनिटी खत्म हो चुका है, ऐसे मौके में आपको मैं बस ये दिखाना चाह रहा हूं कि इतनी सारी government jobs कंटिन्यूअसली आ रही है। जितने भी हमारे सब्सक्राइबर्स हैं सबको ये दिखाना चाह रहा हूं कि देखिए इतनी वैकेंसीज निकल रही है जो हर साल निकलती है। तो बच्चों, अगर आपने सही से पढ़ लिया, अभी भी अगर आपको देखिए इसका एग्जाम कब होगा ये सब पता चलेगा आपको, ये अगले साल भी एग्जाम्स निकलने वाली है। तो अगर हो सके, अगर आप कोई जॉब में हो तो पार्ट टाइम प्रिपरेशन शुरू कर लीजिए, बड़ा आसान है, क्वांट रीजनिंग इंग्लिश जीए। और अगर आप पूरी तरीके से डेडिकेट हो तो सच में बारह महीने छह महीने अगर आप प्रिपरेशन सही से करते हो तो बारह तेरह महीने में सिलेक्शन हो जाते हैं। इसी के साथ मैं शुरू करता हूं आज के नोटिफिकेशन को एक्सप्लेन करना। Union Bank ऑफ इंडिया में वैकेंसी निकली हुई है Local Bank Officer की 2025-26 के नाम से। बच्चों, ये वेबसाइट याद रखिएगा, हम इस वेबसाइट पे जाना है, मैं आपको आगे बताने वाला हूं। सबसे पहले बताऊंगा इसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी निकली है। बच्चों, टोटल वैकेंसीज पंद्रह सौ, डेढ़ हजार वैकेंसीज आउट हुई है। सारे कास्ट है, सारे कैटेगरीज के लिए वैकेंसीज है, अच्छी वैकेंसीज है। सबसे मेन बात बताओ, इसमें प्रीलिम्स मेंस वाला कॉन्सेप्ट नहीं है, सिर्फ सिंगल एग्जाम है। सिंगल एग्जाम दीजिए, क्रैक हो गई, इंटरव्यू दीजिए, सिलेक्ट हो जाओगे। सैलरी भी अच्छी है, मैं सारी बात इसमें डिटेल में करने वाला हूं। बच्चों, अगली बात देखेंगे तो देखिए मैंने जैसे बताया सैलरी बेसिक अड़तालीस हजार चार सौ अस्सी है। सारे टीए डीए एचआरए मिला के ये सैलरी अस्सी नब्बे हजार के आसपास जाने वाली सैलरीज होती है। आप ऐसे जॉब्स को कतई नहीं छोड़ सकते जहां सिलेबस इतना वाहियात क्वांट रीजनिंग इंग्लिश जीए इन चार सब्जेक्ट्स के ऊपर आ रहा है। बस इसको सही से पढ़ना, मन से पढ़ना, बस इतना आप सीख लो। ये चार सब्जेक्ट्स आपके हो गए तो मैं आपको बड़े दिल से बोल रहा हूं कि selection is not a big deal, बहुत चिल्लर चीज है वो जो हो जाती है। बच्चों, आगे भी बात करते हैं। अब देखिए नेक्स्ट में मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसकी एग्जैक्ट डेट्स क्या है। चौबीस अक्टूबर से इसका Form filling procedure शुरू हो चुका है। तो बच्चों, ये जो चलेगा, ये जो मैक्सिमम चलने वाला है, ये चलेगा तेरह नवंबर तक। So you have a good time to decide to ये एग्जाम आप देने वाले हो कि नहीं, बट आई से कि आप इसका फॉर्म जरूर फिल करिए। बच्चों, अगले पॉइंट पे जाते हैं कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या लगेगा। बिफोर दैट हम लोग एज क्राइटेरिया देख लेंगे। मिनिमम बीस साल से तो तीस साल तक की एज में चलेगा। एक बात याद रखिएगा, ये जो एज होनी चाहिए आपकी, ये एक दस दो हजार चौबीस तक होनी चाहिए। ओके, और कौन से बच्चे ग्रेजुएट चलेंगे? जितने भी बच्चे तेरह नवंबर दो हजार चौबीस के पहले ग्रेजुएट हो जाएंगे वो सारे बच्चे इसमें चलने वाले हैं। ओके बच्चों, आगे के पॉइंट देखेंगे। जैसे मैंने कहा, इसमें प्रोबेशनरी पीरियड क्या है। बच्चों, प्रोबेशनरी पीरियड दो साल का होगा। इसका मतलब ये नहीं कि आप टेम्पररी जॉब पे हो, ठीक है। प्रोबेशनरी पीरियड मतलब ये हर एक, हर एक ही गवर्नमेंट में, हर बैंक्स में भी होता है, किसी का छह महीने होता है, किसी का साल भर होता है। इस पीरियड में आपको सिर्फ ट्रेनिंग दी जाती है, आपकी तरफ ध्यान दिया जाता है।
आप एक बार ये कर जाते हो तो आपको एक इसमें बॉन्ड भी लिखना पड़ता है, ये भी हर एक बैंक के लिए होता है। बॉन्ड का क्या कॉन्सेप्ट है कि अगर आपने तीन साल का, देखो यहाँ पे बोला है मिनिमम पीरियड ऑफ थ्री इयर्स आपको उस बैंक में रहना पड़ेगा, और अगर आप वो बैंक तीन साल के अंदर छोड़ रहे हो तो आपको दो लाख का बॉन्ड भरना है if he she leaves the bank before completion of three years of service. But भैया हम इतनी मेहनत कर रहे हैं government job मिलाने के लिए तो काहे ही छोड़ेंगे, वो कोई सेंस नहीं, इसलिए मैं इस पॉइंट पे तरफ नजरअंदाज किया तो चलेगा। ओके, अगला पॉइंट बच्चों, application form service employees of the bank, यानी जो लोग रियली बैंक ऑफ, आप अगर इसमें Union Bank में ऑलरेडी हो तो वो लोग भी फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसका existing employees of Union Bank of India may apply the same as mentioned above and will send a copy of application through proper channel. HR से आप ये कर सकते हो। जो लोग Union Bank ऑफ इंडिया में ऑलरेडी है आप उसको चैनलाइज देख लीजिएगा, सीनियर से पूछ लीजिए प्रोसीजर क्या है, आप भी फॉर्म फिल कर सकते हो। बच्चों अब जैसे मैंने कहा सिर्फ एक सिंगल एग्जाम होने वाली है। अब ये एग्जाम कौन सी है ध्यान से देखिए, एक सिंगल एग्जाम होगी। क्या क्या आएगा इसमें? रीजनिंग एंड कंप्यूटर, ठीक है, next general banking awareness, then data analytics and interpretation यानी डीआई एंड कैसलेट्स, ठीक है, नेक्स्ट इंग्लिश लैंग्वेज। कुल मिला के क्वेश्चंस रहेंगे 155, टोटल मार्क्स रहेंगे 200, टोटल टाइम है उसका 180 मिनट्स का। 180 मिनट में ये एक पेपर होगा। ये पेपर खत्म होते बराबर आपको एक इंग्लिश लैंग्वेज का रिटर्न देना है जिसमें लेटर राइटिंग होगी एंड एसे होगा। ये आधे घंटे का होगा। इसके लिए 25 मार्क्स दिए हुए हैं। अगर आप इस एग्जाम को क्रैक करते हो तो आप लोग डायरेक्टली इंटरव्यू में जाने वाले हो और आपका प्रोसीजर हो गया, इंटरव्यू हो गया तो सिलेक्शन हो जाएगा। प्रीलिम्स और मेंस जैसा इसमें कॉन्सेप्ट नहीं है। ओके, अब बच्चों जैसे मैंने कहा इसमें एक एलपीटी होती है आपकी, लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट, जिसमें आपको लोकल लैंग्वेज आती है क्या, जैसे महाराष्ट्र की मराठी है, हिंदी है, अगर कोई हिंदी में बोलना चाहता है तो उसमें सिर्फ इतना चेक चेक किया जाता है कि आपको हिंदी लैंग्वेज पढ़ना, बोलना, लिखना आता है क्या। That is very basic, you can definitely go through it. Reading, writing and speaking इतना आता है कि वो चेक होता है। ओके, सो मेन इस, अ, अगर इस एग्जाम में कुछ है तो वो एक सिंगल पेपर। जो लोग सच में क्वांट रीजनिंग इंग्लिश जी है, कोई क्लासेस लगा के पढ़ रहा है, उन्होंने ये एग्जाम्स देनी चाहिए टू चेक कि मुझे कितना आता है, मैंने जितना नॉलेज सीखा है वो कितना अप्लीकेबल है, कहां का अप्लाई हो सक रहा है। तो बीएस के तो सारे बच्चों को बोलूंगा ये फॉर्म आपको भरना कंपलसरी है ही, क्योंकि ऐसे ही वैकेंसीज सिलेक्शंस दिलवा देती है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं बच्चों।
नेक्स्ट पॉइंट है पर्सनल इंटरव्यू। जैसे मैंने कहा एक एलपीटी होगी और एक पर्सनल इंटरव्यू होगा, ये बता चुका हूं मैं आपको। अब इसका फीस कितना होगा, तो जो जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी में है उनको फीस भरनी है साढ़े आठ सौ रुपए इंक्लूडिंग जीएसटी है, और जो एससी एसटी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स है उनको एक सौ पचहत्तर, वन सेवेंटी फाइव रुपीज पे करने हैं to apply for this form. अब अप्लाई कैसे करेंगे सर, इसके लिए वैकेंसीज कहां सर्च करें, गूगल पे क्या सर्च करें, तो इसके लिए आप लोगों को देखिए how to apply, इसके लिए आपको बच्चों देखिए Union Bank of India dot co dot in इस साइट पे जाना है। ये पेज ओपन होगा, स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहां देखो आपको रिक्रूटमेंट दिखेगा, दिख रहा है ये रिक्रूटमेंट पे आप क्लिक करेंगे। रिक्रूटमेंट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ये एक, अ, पेज ओपन होगा, वेब पेज, जिसमें आपको click here for view recruitment पे क्लिक करना है, ठीक है। वंस यू क्लिक हियर आपका ये पेज ओपन होगा, आपको क्लिक here to apply करना है। जैसे आप करोगे सिंपल फॉर्म ओपन होगा, click here for new registration करेंगे और Form filling procedure कर लीजिए। मैं आपको जेन्युइनली बोल रहा हूं बच्चों, सच में एक बार पूरी तरीके से सुन ही लीजिए। डीआई, कैसलेट्स, ये सारी चीजें पढ़ने वाली है, ये सब आप समझ सकते हो। बीएस के बच्चों को हम पढ़ा ही रहे, आप सभी लोग सुन ही रहे हो बच्चों, बस जो बोल रहे हैं उसको सही से फॉलो करिए। सिलेक्शन जितने लोगों ने लिए हुए हैं BS EDUCATION से लिए हुए हैं, वो मात्र बारह चौदह महीने के अंदर हुए हैं। जिसको साल लगा, डेढ़ साल लगा, दो साल लगा, पर भैया उसके बाद भी तो उनको जैकपॉट ही लगा है ना। आप पोस्ट ग्रेजुएशन करके टाइम वेस्ट मत करिए। रिसेशंस तो अलग लेवल पे हिट कर ही रहा है और ऐसे वक्त आप दो साल और बर्बाद करना अफोर्ड नहीं कर सकते। सो प्लीज वेकअप, ये वीडियो को जरूर शेयर करिए आप सभी दोस्तों के साथ जो B. com, BA, BSc, BCA, BBA कर रहे हैं उनके साथ भी, क्योंकि उन्होंने अगर ग्रेजुएशन के साथ ही प्रिपरेशन शुरू कर दिया तो उनका जैसे ग्रेजुएशन होगा वो लोग अपीयर हो जाएंगे और पेपर क्रैक कर लेंगे। सो, जैसे हम ग्रेजुएशन में तो पढ़ नहीं रहे, ये तो सही बात है और ये नेशनल लेवल की बात है, तो अभी तो आप पढ़ लीजिए, कुछ तो आप अपग्रेड करिए खुद को, जिससे आने वाली जिंदगी आप अच्छी कर सको। सो आई होप ये वीडियो आपके काम का होगा। सो, ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर लीजिएगा, कुछ प्रॉब्लम हो तो कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए वैकेंसीज के साथ, कुछ नए जानकारियों के साथ about the government exam. Thank you.